नमस्कार दोस्तों, बिहार इंटरमीडिएट एग्जामिनेशन 2021 में आज हम लोग हिस्ट्री पेपर का 100 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन जो पूछे गए थे उनका आंसर देखेंगे। हालांकि आप लोगों को आंसर 50 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का ही देना था, लेकिन हम लोग इस वीडियो में सभी 100 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का आंसर देखेंगे और आप लोग अपने क्वेश्चन का आंसर अपने सेट के अनुसार मिलाइएगा। देखिए सेट जो है जे जे सेट से मैं आंसर बतलाने वाला हूं, तो आप लोग का सेट अगर जे नहीं होगा तो क्वेश्चन को ध्यान से सुनिएगा और उसके बाद अपने पेपर में उस क्वेश्चन को ढूंढकर उसका सही सही आंसर आप लोग ये चेक कीजिएगा, ठीक है। तो हम लोग वीडियो शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। पहला क्वेश्चन देखिए क्या पूछा गया है। पहला क्वेश्चन है, प्रथम बौद्ध संगीति कहाँ हुई थी? प्रथम बौद्ध संगीति कहाँ हुई थी? तो देखिए दोस्तों, प्रथम बौद्ध संगीति जो है चार सौ तिरासी ईसा पूर्व राजगृह में हुई थी। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। तो एक का जो भी सी मार्कर आए हैं ऑप्शन उनका सही है। उसके बाद दूसरा पूछा गया है, श्वेतांबर और दिगंबर किस धर्म से संबंधित है? तो देखिए श्वेतांबर और दिगंबर जो है जैन धर्म के दो संप्रदाय थे। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, ठीक है, ऑप्शन बी हो जाएगा, दूसरा का ऑप्शन बी हो जाएगा सही। उसके बाद तीसरा पूछा गया, सांची का स्तूप किस धर्म से संबंधित है? देखिए स्तूप जो है बौद्ध धर्म से संबंधित है, ऑप्शन इसका हो जाएगा ए सही तीन का। उसके बाद चौथा क्वेश्चन देखिए, शेर शाह ने किस मुगल सम्राट को हराया था? शेर शाह ने किस मुगल सम्राट को हराया था? ऑप्शन इसका ए बाबर, बी ये है हुमायूं, सी है अकबर और डी है जहांगीर। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी हुमायूं। उसके बाद पांच में दिया हुआ है, जहांगीर का शासनकाल क्या है? जहांगीर का शासनकाल हो जाएगा 1605 से सत्रह सौ, सोलह सौ पाँच से सोलह सौ सत्ताईस ईस्वी, यानी कि ऑप्शन हो जाएगा डी सही पाँच का। उसके बाद छः में है, सुलह एक कुल का शाब्दिक मतलब क्या है? देखिए सुलह एक कुल का शाब्दिक शाब्दिक मतलब है सभी धर्मों में शांति भाईचारा। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी धर्म। सुलह एक कुलह का मतलब हो जाएगा धर्म। उसके बाद सात में पूछा गया है, पंद्रह सौ छप्पन में पानीपत की दूसरी लड़ाई में अकबर ने किसे हराया था? आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी हेमू, ठीक है। तो सात का हो जाएगा ऑप्शन सी, पंद्रह सौ छप्पन में पानीपत की दूसरी लड़ाई में अकबर ने किसे हराया था? हेमू को, ठीक है। उसके बाद आठ में क्या है, जीतल क्या था? जीतल सिक्का, यानी ऑप्शन हो जाएगा सी सही आठ का। नौ में है, ताजमहल का निर्माण किसने करवाया? देखिए ताजमहल का निर्माण ये तो बड़ा इजी क्वेश्चन है, शाहजहां ने करवाया, ऑप्शन देखिए डी हो जाएगा सही। उसके बाद दस में क्या है, कुरुक्षेत्र का, ये भी बड़ा इजी क्वेश्चन है, कुरुक्षेत्र किसने जीता था? पांडव ने जीता था, ऑप्शन हो जाएगा ये सही, कुरुक्षेत्र पांडव ने जीता था, ऑप्शन ए हो जाएगा सही। उसके बाद ग्यारह में पूछा गया है, विक्टोरिया टर्मिनस किस स्थापत्य शैली का उदाहरण है? देखिए विक्टोरिया टर्मिनस जो है इंडो सार सारासेनिक, ऑप्शन जो है इसका बी हो जाएगा सही, इंडो सारासेनिक स्थापत्य शैली, ये हो जाएगा ऑप्शन बी सही आठ का, ठीक, सॉरी ग्यारह का ऑप्शन बी हो जाएगा सही, इंडो सारासेनिक।
गेटवे ऑफ इंडिया का निर्माण कब हुआ? 1913 में हुआ था। ऑप्शन हो जाएगा इसका डी सही, ठीक है, 1913 में, बी वाला ये गलत है, 1911। गेटवे ऑफ इंडिया का निर्माण 1913 में हुआ था। उसके बाद भारत में रेलवे की शुरुआत कब हुई थी? अठारह सौ तिरपन में। ऑप्शन इसका देखिए हो जाएगा बी सही, भारत में रेलवे की शुरुआत अठारह सौ तिरपन में हुई थी। उसके बाद चौदह में है महात्मा गांधी दक्षिण अफ्रीका से भारतवर्ष कब लौटे थे? ऑप्शन हो जाएगा सी सही, 1915 में महात्मा गांधी दक्षिण अफ्रीका से भारत 1915 में लौटे थे। उसके बाद 15 में है सविनय अवज्ञा आंदोलन कब आरंभ हुआ था? 1930 ईस्वी में हो जाएगा, 1920 ये गलत है, 1930 में ऑप्शन हो जाएगा सी, सविनय अवज्ञा आंदोलन ऑप्शन सी हो जाएगा 1930 में। गांधी जी के राजनीतिक गुरु कौन थे? गोपाल कृष्ण गोखले। ऑप्शन देखिए बी हो जाएगा, बिल्कुल सही हो जाएगा ऑप्शन 16 का बी सही हो जाएगा। उसके बाद 17 में है डांडी मार्च से किस आंदोलन की शुरुआत हुई थी? डांडी मार्च से सविनय अवज्ञा आंदोलन, यानी ऑप्शन हो जाएगा 17 का बी सही। उसके बाद 18 में क्या है, बिहार में चंपारण सत्याग्रह कब शुरू हुआ था? 1917 में हुआ था। बिहार में चंपारण सत्याग्रह शुरू 1917 में, ऑप्शन हो जाएगा इसका सी सही। 18 का ऑप्शन सी होगा सही, 1917। उन्नीस में है गांधी इरविन समझौता कब हुआ था? गांधी इरविन समझौता जो है 1931 में हुआ था, इसका ऑप्शन हो जाएगा बी सही, 19 का ऑप्शन हो जाएगा बी सही, ठीक है। तो आप लोग मिलाते जाइए, सही सही आंसर आप लोग को मिलेगा इस यूट्यूब चैनल पे, ठीक है। सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ जल्दी जल्दी। चलिए उसके बाद 20 में पूछा गया है साइमन कमीशन भारत कब आया था? 1928 ईस्वी में, ऑप्शन इसका हो जाएगा सी सही, साइमन कमीशन 1928 ईस्वी में भारत आया था। उसके बाद गंगापुत्र किसे कहा जाता था? गंगापुत्र देखिए रामायण में भीष्म को कहा जाता था, सॉरी महाभारत में भीष्म को कहा जाता था गंगापुत्र, तो इसका ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन सी भीष्म। गंगापुत्र किसे कहा जाता था? भीष्म को। उसके बाद आ जाइए 22 में महात्मा बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति कहाँ हुई थी? बोध गया। बोध गया बड़ा ही जी क्वेश्चन है बी, महात्मा बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति कहाँ हुई थी? बोध गया में। चलिए स्तूप किससे संबंधित है? स्तूप किससे संबंधित है? बौद्ध धर्म से, ये सभी लोग जानते हैं। स्तूप, स्तूप जो है बौद्ध धर्म से संबंधित है, ऑप्शन हो जाएगा बी, बी सही 23 का। चलिए दोस्तों 24 में क्या पूछा है, महावीर का जन्म कहाँ हुआ था? बड़ा ही इजी क्वेश्चन है। महावीर का जन्म वैशाली कुंडल, कुंडलपुर कुंडलवन में हुआ था, ऑप्शन हो जाएगा इसका सी सही। अकबर का वित्त मंत्री कौन था? टोडरमल, ऑप्शन देखिए हो जाएगा सी सही 25 का। 26 में पूछा है अकबरनामा की रचना किसने की थी? अकबरनामा की रचना अबुल फजल, अबुल फजल देखिए ऑप्शन क्या हो जाएगा, ऑप्शन डी हो जाएगा सही। चलिए 26 का हो गया। 27 में दिल्ली से दौलताबाद किस शासक ने राजधानी परिवर्तित की थी? दिल्ली से दौलताबाद जो है मोहम्मद बिन तुगलक, ऑप्शन हो जाएगा देखिए बी सही, ठीक है। तो 27 का बी सही हो जाएगा ऑप्शन। चलिए ताजमहल किस नदी के किनारे स्थित है? ये बड़ा ही इजी क्वेश्चन है। ताजमहल जो है यमुना नदी के किनारे स्थित है, ऑप्शन हो जाएगा बी सही। उसके बाद आ जाइए 29, भारत का अंतिम मुगल सम्राट कौन था भाई? भागल का अंतिम मुगल सम्राट बहादुर शाह जफर था, ऑप्शन हो जाएगा इसका डी सही, अठाईस उनतीस का। चलिए 30 में क्या पूछता है, भारत में मुगल वंश का संस्थापक कौन था? बाबर। बाबर जो है मुगल वंश का संस्थापक था, ऑप्शन हो जाएगा इसका ए सही। उसके बाद आ जाइए शेरे पंजाब लाला लाजपत राय, ये सभी लोग जानते हैं, इसका ऑप्शन हो जाएगा डी सही। शेरे पंजाब क्या हो जाएगा? लाला लाजपत राय।
चलिए बत्तीस में क्या पूछा है, नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने उन्नीस सौ उनचालीस में किस पार्टी का गठन किया था? इसका सही आंसर देखिए होगा ऑप्शन डी फॉरवर्ड ब्लॉक। ठीक है, बहुत से जो है बच्चे इसमें आज़ाद हिंद फौज फौज मार कर आए थे तो ये गलत हो जाएगा। ठीक है, बत्तीस का ऑप्शन होगा डी सही, फॉरवर्ड ब्लॉक। उन्नीस सौ उनचालीस में किस पार्टी का गठन किया था नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने? तो ध्यान से सुनिएगा, फॉरवर्ड ब्लॉक ऑप्शन हो जाएगा इसका डी सही। चलिए उसके बाद तैंतीस देखिए, चौदह नवंबर किसका जन्म दिवस है? ये बड़ा ही जी क्वेश्चन है, बच्चा बच्चा जानता है। चौदह नवंबर जो है बाल दिवस, जवाहरलाल नेहरू का जन्मदिन है, ये ऑप्शन हो जाएगा इसका सी सही। ठीक है, ऑप्शन हो जाएगा सी सही। चौदह नवंबर जवाहरलाल नेहरू का जन्म दिवस है, बाल दिवस भी इसको बोलते हैं। चलिए चौंतीस में क्या है, कैबिनेट मिशन भारत कब आया था? कैबिनेट मिशन भारत आया था उन्नीस सौ छियालीस में। ऑप्शन देखिए इसका हो जाएगा डी सही। ठीक है, चौंतीस का हो जाएगा डी, उन्नीस सौ छियालीस सही हो जाएगा। उसके बाद आ जाइए, मुस्लिम लीग की स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ छह में। मुस्लिम लीग की स्थापना उन्नीस सौ छह ईस्वी में हुई थी। मुस्लिम लीग की स्थापना, ऑप्शन हो जाएगा बी सही पैंतीस का। ठीक है, मिलाते जाइए मिलाते जाइए। चलिए उसके बाद बंगाल विभाजन कब हुआ? बंगाल विभाजन कब हुआ था? उन्नीस सौ पाँच ईस्वी में। ऑप्शन हो जाएगा ए सही, उन्नीस सौ पाँच ईस्वी में ऑप्शन ए हो जाएगा सही, बंगाल विभाजन छत्तीस में। उसके बाद जय जवान जय किसान लाल बहादुर शास्त्री ने, ये लाल बहादुर शास्त्री हो जाएगा भाई, ऑप्शन सी हो जाएगा सही। जय जवान जय किसान का नारा किसने दिया था? लाल बहादुर शास्त्री ने। भारत का राष्ट्रगान, देखिए ये तो सबसे इजी क्वेश्चन है, भारत का राष्ट्रगान सभी लोग जानते हैं, बच्चे बच्चे जानते हैं, जन गण मन अधिनायक जय। ठीक है, ऑप्शन क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा सही, भारत का राष्ट्रगान हो जाएगा जन गण मन अधिनायक, ऑप्शन हो जाएगा बी। चलिए भाई, राजेंद्र प्रसाद यानी कि प्रथम राष्ट्रपति का जन्म कहाँ हुआ था? बिहार जीरादेई में, ऑप्शन हो जाएगा सी। ठीक है, राजेंद्र प्रसाद का जन्म हुआ था जीरादेई में। चलिए उसके बाद भारत का संविधान, ये सभी लोग जानते हैं, छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास में, छब्बीस जनवरी भी तुरंत बीता है। चलिए ठीक है, ये हो जाएगा ये सही। उसके बाद क्या है, my experiment with truth, Mahatma Gandhi का लिखा हुआ है, ये आत्मकथा है, ऑप्शन सी हो जाएगा सी जी। इकतालीस का माई एक्सपेरिमेंट विद ट्रुथ क्या हो जाएगा? महात्मा गांधी। चलिए मिलाते जाइएगा, सही सही आंसर आप लोग को मिलेगा इस यूट्यूब चैनल पे। हमारे चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कीजिए यदि आप चैनल पे नए हैं तो, और शेयर जरूर कीजिएगा भाई, शेयर जरूर कीजिएगा, आप इस वीडियो को शेयर कीजिएगा दोस्तों के साथ, ताकि वे लोग भी अपने आंसर को मिला सकें। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, सर की उपाधि किसने वापस की थी? देखिए रविंद्रनाथ टैगोर जो है उन्हें सर की उपाधि दी गई थी जिन्होंने वापस कर दी थी, तो इसका ऑप्शन हो जाएगा सी सही, बयालीस का। तैंतालीस में क्या है, उन्नीस सौ उन्नीस के अधिनियम को क्या कहा जाता है? उन्नीस सौ उन्नीस के अधिनियम को माउंटेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार एक्ट भी कहा जाता है। ऑप्शन देखिए तैंतालीस का हो जाएगा सी सही। चौवालीस में कहता है चौबीस फरवरी उन्नीस सौ पचास को संविधान सभा के कितने सदस्यों ने संविधान पर हस्ताक्षर किए थे? ऑप्शन देखिए इसका सी होगा सही, दो सौ चौरासी, दो सौ चौरासी होगा ऑप्शन सी इसका सही होगा, दो सौ चौरासी ऑप्शन होगा सी सही चौवालीस का। पैंतालीस में कहता है कैबिनेट मिशन के सदस्य थे। ऑप्शन ए देखिए Pethick Lawrence, B A B Alexander और सी सर स्टेफोर्ड क्रिप्स, ये तीनों ही शामिल थे। ऑप्शन हो जाएगा डी इसका सही, इनमें से सभी।
चलिए, भारत किस वर्ष गणतंत्र बना? देखिए सभी को पता है, बच्चा बच्चा जानता है भाई, भारत किस वर्ष गणतंत्र बना था, तो इसका ऑप्शन देखिए हो जाएगा बी सही, 1950 में, ठीक है, ये सभी बच्चे जानते हैं। उसके बाद आ जाइए सैंतालीस, भारत वर्ष का अंतिम वाइसराय कौन था? लॉर्ड माउंटबेटन, सही आंसर होगा ऑप्शन ए। ये बी जो है सी राजगोपालाचार्य, ये गलत है, ये स्वतंत्र भारत का प्रथम वाइसराय थे। चलिए उसके बाद आ जाइए अड़तालीस में, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना अठारह सौ पचासी, ये बिल्कुल सही है, अठारह सौ पचासी में हो जाएगा ऑप्शन बी। अड़तालीस में राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कब हुई थी? अठारह सौ पचासी में। उसके बाद उनचास में कहता है स्वतंत्र भारत के प्रथम राष्ट्रपति, देखिए ये क्या पूछ दिया, स्वतंत्र भारत के प्रथम राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, ये सबसे इजी क्वेश्चन देखिए डी, उनचास का डी हो जाएगा। चलिए उसके बाद जय हिंद का नारा किसने दिया? जय हिंद का नारा दिया था सुभाष चंद्र बोस, ऑप्शन हो जाएगा इसका डी सही, सुभाष चंद्र बोस जय हिंद का नारा। उसके बाद आ जाइए इक्यावन में, तहकीक ए हिंद किसकी यात्रा वृत्तांत है? अलबरूनी, ऑप्शन हो जाएगा ए सही, अलबरून, अलबरूनी की यात्रा वृत्तांत है तहकीक ए हिंद। उसके बाद बावन में है इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना 1600 में, बिल्कुल सही है, ऑप्शन ए हो जाएगा 1600 में। उसके बाद तिरपन में कहता है संथाल विद्रोह कब हुआ था? अठारह सौ पचपन में हुआ था संथाल विद्रोह, ऑप्शन हो जाएगा डी सही। चलिए चौवन में क्या पूछा गया है भाई, किस गवर्नर जन, किस गवर्नर जनरल ने महालवारी व्यवस्था को लागू किया था? इसका आंसर देखिए हो जाएगा लॉर्ड बेंटिंक, ऑप्शन हो जाएगा सी सही, ठीक है। किस गवर्नर जन, जन, जनरल ने महालवारी व्यवस्था को लागू किया था? ऑप्शन हो जाएगा सी सही, लॉर्ड बेंटिक। चलिए संथाल विद्रोह का नेता कौन थे? सिंधु काहू, ये चार भाई ने इसका नेतृत्व किया था, तो इसका दो ये सिंधु और का, कान्हू दिया हुआ है, ऑप्शन देखिए इसका हो जाएगा डी सही। चलिए उसके बाद छप्पन में कहता है दक्कन दंगा आयोग का गठन कब किया गया था? अठारह सौ पचहत्तर में, ये देखिए ऑप्शन कहीं पे बी होगा आपको, अठारह सौ पचहत्तर में दिया हुआ। चलिए रानी लक्ष्मीबाई को किन किन नामों से जाना जाता था? रानी लक्ष्मीबाई को छबीली, मन्नू, मणिकर्णिका, ये तीनों नाम से जाना जाता था, ऑप्शन हो जाएगा डी इनमें से सभी। उसके बाद अंठावन में देखिए पूछा गया है अवध में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का नेतृत्व किसने किया था? इसका सही आंसर होगा सी बेगम हजरत महल, ऑप्शन इसका ये गलत है, ऑप्शन सी होगा सही। अवध में अठारह सौ सत्तावन में जो है क्रांति का जो नेतृत्व किया था वो बेगम हजरत महल ने किया था। चलिए अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय भारत का गवर्नर जनरल पूछा गया है, ऑप्शन इसका हो जाएगा सी सही, कैनिंग। उसके बाद छप्पन में ये साठ में पूछा गया है अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का तत्कालिक कारण क्या था? तो अठारह सौ सत्तावन के क्रांति का तत्कालिक कारण क्रांति था, देखिए चर्बी वाला कारतूस गोली, ये जो था ये ऑप्शन हो जाएगा सी सही, चर्बी वाले कारतूस। उसके बाद आ जाइए इकसठ, चली सलीम चिश्ती का दरगाह कहाँ स्थित है? सलीम चिश्ती का दरगाह देखिए फतेहपुर सिकरी यानी कि आगरा से कुछ दूरी पर है, ऑप्शन इसका हो जाएगा ए सही, ठीक है, ऑप्शन ए हो जाएगा सही, इसका बी और सी ये दोनों गलत है, ऑप्शन हो जाएगा ए सही। सलीम चिश्ती दरगाह कहाँ है? आगरा।
उसके बाद देखिए बासठ में पूछा गया है भक्ति आंदोलन का उत्तर भारत में किसने आरंभ किया था? तो देखिए भक्ति आंदोलन को उत्तर भारत में आरंभ किए थे रामानंद, ऑप्शन इसका हो जाएगा ए सही, ठीक है। कबीर गलत हो जाएगा ऑप्शन, ऑप्शन हो जाएगा भक्ति आंदोलन उत्तर भारत में पूछेगा तो हो जाएगा रामानंद। चलिए संत कबीर का जन्म कहाँ हुआ था? वाराणसी काशी के आसपास हुआ था। चलिए इसमें हो जाएगा बी हो जाएगा तिरसठ का। चौसठ में भारत आने वाला प्रथम यूरोपियन पुर्तगाली हो जाएगा, ऑप्शन सी हो जाएगा। प्लासी का युद्ध कब लड़ा गया था? प्लासी का युद्ध लड़ा गया था सत्रह सौ सत्तावन में, ऑप्शन हो जाएगा सी सही, ठीक है। छियासठ में पूछा गया स्थायी बंदोबस्त किसने लागू किया था? कॉर्नवालिस, इसका देखिए ऑप्शन हो जाएगा ए सही, अस्थायी बंदोबस्त लॉर्ड कॉर्नवालिस ने लागू किया था। चलिए लक्ष्मीबाई कहाँ की रानी थी? देखिए ये बच्चा बच्चा जानता है भाई, लक्ष्मी रानी कहाँ की रानी थी? तो ये थी झांसी की रानी लक्ष्मीबाई, ये तो प्रसिद्ध है, सी हो जाएगा ऑप्शन सही। चलिए वीर कुंवर सिंह कहाँ के रहने वाले थे? बिहार जगदीशपुर के, ऑप्शन हो जाएगा सी सही, ठीक है। उसके बाद आ जाइए उनहत्तर, महात्मा गांधी द्वारा शुरू किया गया पहला जन आंदोलन कौन था? असहयोग आंदोलन हो जाएगा, ऑप्शन हो जाएगा बी सही उनहत्तर का। सत्तर में देखिए पूछा गया उन्नीस सौ सोलह में हुए भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के लखनऊ अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी? फिर से सुनिए क्वेश्चन क्या पूछा गया है, उन्नीस सौ सोलह में हुए भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के लखनऊ अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी? रास बिहारी बोस, अंबिका चरण मजुमदार। ये देखिए बी हो जाएगा ऑप्शन सही, अंबिका चरण मजुमदार। तो सत्तर का जो भी बी मार्क कराए होंगे बिल्कुल सही होंगे। चलिए मोहन जोदरा मोहनजोदारो का उत्खनन किसने किया था ये पूछा गया है। देखिए इसका हो जाएगा सही आंसर हो जाएगा डी, ठीक है। मोहनजोदारो का उत्खनन किया था राखाल दास बनर्जी, ठीक है। उसके बाद आ जाइए किस धातु का ज्ञान सिंधु घाटी के वासियों को नहीं था? लोहा, लोहा, इसका ऑप्शन हो जाएगा सी सही, ठीक है। सिंधु घाटी के लोगों को लोहा का जानकारी नहीं था। तिहत्तर में पूछा गया है एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना किसने की थी? विलियम जोन्स, इसका सही आंसर होगा ऑप्शन डी, ठीक है। एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना विलियम जोन्स होगा सही। हड़प्पा किस नदी के किनारे स्थित है? रावी नदी के किनारे स्थित है, ऑप्शन हो जाएगा डी सही। कलिंग की लड़ाई कब लड़ी गई थी? दो सौ इकसठ ईसा पूर्व लड़ी गई थी, ऑप्शन हो जाएगा पचहत्तर का ये सही। अशोक किस राजवंश के थे? अशोक किस वंश के राजा थे? मौर्य वंश के, ऑप्शन हो जाएगा डी सही, ठीक है। अशोक किस वंश के राजा थे? मौर्य वंश के, चाहिए सही है। चलिए मिलाते जाइए। पाटलिपुत्र का संस्थापक पूछा गया है, अजातशत्रु हो जाएगा ऑप्शन बी सही हो जाएगा सतहत्तर का। अठहत्तर में देखिए मुद्रा राक्षस की ए, किसकी रचना थी? विशाखा दत्त, इसका देखिए सही आंसर होगा ऑप्शन बी, ये गलत हो जाएगा, कौटिल्य नहीं होगा। मुद्रा राक्षस की स्थापना क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा मेगास्थनीज, तब होगा कौटिल्य। चलिए ठीक है। उसके बाद आ जाइए समुद्रगुप्त की तुलना किससे की जाती है? समुद्रगुप्त की तुलना की जाती है नेपोलियन से, ऑप्शन हो जाएगा बी सही। उसके बाद आ जाइए बुद्ध का जन्म कहाँ हुआ था? बुद्ध का जन्म जो है वो लुम्बिनी में हुआ था, लुम्बिनी यानी कि ऑप्शन हो जाएगा इसका देखिए सी सही, ठीक है, अस्सी का।
देखिए इक्यासी में पूछा गया है हम्पी नगर किस साम्राज्य से संबंधित। देखिए हम्पी जो था वो विजयनगर साम्राज्य का राजधानी था, ऑप्शन हो जाएगा इसका डी सही, ठीक है। हम्पी जो है विजय नगर का जो था राजधानी था, इसलिए ऑप्शन हो जाएगा डी सही इसका। विजयनगर साम्राज्य की स्थापना कब हुई थी? तेरह सौ छत्तीस में हुई थी, ऑप्शन हो जाएगा डी सही। उसके बाद आ जाइए ये तिरासी में क्या पूछा गया है, अम, अमुक्त माल्यादा किसने लिखा था? इसका हो जाएगा कृष्णदेव राय, ऑप्शन हो जाएगा डी सही, ठीक है। उसके बाद आ जाइए चौरासी में क्या पूछा गया, आयंगर व्यवस्था संबंधित थी। देखिए आयंगर की व्यवस्था जो थी विजयनगर साम्राज्य से संबंधित थी, तो इसका ऑप्शन हो जाएगा बी सही, ठीक है। चौरासी का बी हो जाएगा सही। सभी सबों क्वेश्चन का आंसर आपको मिलेगा यहाँ पे और सही सही मिलेगा। अल बरूनी किसके साथ भारत आया था? मोहम्मद गजनी, इसका देखिए ऑप्शन हो जाएगा सी सही। चलिए उसके बाद आ जाइए चौथी बौद्ध परिषद किसके शासनकाल में हुई थी? कनिष्क के शासनकाल में हुई थी, ऑप्शन हो जाएगा डी सही। चौथी बौद्ध संगीति परिषद जो है वो कनिष्क के शासनकाल में हुई थी, ऑप्शन हो जाएगा डी सही। सतासी में पूछा गया है भक्ति ये बंगाल में भक्ति आंदोलन का प्रसार किस संत ने किया था? चैतन्य, ये हो जाएगा ऑप्शन सी हो जाएगा चैतन्य प्रभु। ये क्या नाम है इसका? बंगाल में भक्ति आंदोलन का प्रसार जो है चैतन्य प्रभु। ये चलिए तलबंडी किसका जन्मस्थान? देखिए तलबंडी किसका जन्मस्थान है? नानक का, गुरु नानक का हो जाएगा, ऑप्शन हो जाएगा बी सही अठासी का। चलिए नवासी में बीजक में किसका उपदेश संग्रहित है? बीजक में जो है कबीर का उपदेश संग्रहित है। सभी को मजा आ रहा होगा एकदम, सभी का सही सही जा रहा होगा। चलिए नब्बे में क्या है, कैप्टन हॉकिंस किस मुगल शासक के दरबार दरबार में आया था? जहांगीर, ऑप्शन देखिए हो जाएगा इसका बी सही, जहांगीर के शासनकाल में आया था। हड़प्पा सभ्यता किस युग की सभ्यता है? कांस्य युग, कांस्य युग, ऑप्शन हो जाएगा सी सही। हड़प्पा सभ्यता किस युग क्या है? कांस्य युग का। मोहनजोदाड़ो का शाब्दिक क्या है? मृतकों का टीला, टीला, मृतकों का टीला। बिरानवे का ऑप्शन हो जाएगा ये सही। मोहनजोदाड़ो का शाब्दिक अर्थ है मृतकों का टीला। उसके बाद नेक्स्ट हम क्वेश्चन देखेंगे तिरानवे। तिरानवे में क्या पूछा गया है, भारतीय पुरातत्व का पिता किसे कहा जाता है? अलेक्जेंडर कनिंघम, बिल्कुल सही, बी ऑप्शन होगा इसका। उसके बाद आ जाइए हड़प्पा का उत्खनन किसने किया था? हड़प्पा का उत्खनन किसने किया था? ऑप्शन देखिए हो जाएगा सी सही, दयाराम साहनी। चलिए उसके बाद आ जाइए कालीबंगा राजस्थान में स्थित है, देखिए इसका ऑप्शन हो जाएगा डी सही। छियानवे पूछा गया पाटलिपुत्रा नगर किस नदी के किनारे किस संगम पर की गई थी? ध्यान से सुनिएगा, पाटलिपुत्रा नगर की स्थापना किस नदी के संगम पर की गई थी? इसका देखिए ऑप्शन ये थोड़ा सा कन्फ्यूजन है हमको, गंगा सोन पुनपुन, ऐसे डी ऑप्शन सही होना चाहिए, या सोन गंगा बी या डी दोनों में से कोई सही होगा। इसे हमको पूरा में तो नहीं, लेकिन आशा है ये ऑप्शन डी ही होना चाहिए, गंगा सोन या पुनपुन, ठीक है। चलिए उसके बाद हम लोग नेक्स्ट देखते हैं।
भारतीय इतिहास का कौन सा काल स्वर्ण काल के नाम से जाना जाता है? मौर्य काल। इसका देखिए सही आंसर हो जाएगा संतानवे का ऑप्शन है। वेदों की संख्या चार है भाई, ये कौन पांच मारे आए दिए, गलत है, ठीक है। वेदों की संख्या कितनी है? चार है, ऋग्वेद, यजुर्वेद, अथर्ववेद और सामवेद। चलिए इसका चार हो जाएगा, ऑप्शन हो जाएगा ये सही। उसके बाद जाइए निन्यानवे, मौर्य साम्राज्य का प्रथम शासक कौन था? चंद्रगुप्त मौर्य। इस ये संस्थापक भी थे मौर्य साम्राज्य के। इसका देखिए ऑप्शन ये हो जाएगा बी सही, मौर्य साम्राज्य का प्रथम शासक चंद्रगुप्त मौर्य। लास्ट क्वेश्चन है, द्रौपदी किसकी पत्नी थी? भीम, युधिष्ठिर, अर्जुन, इनमें से सभी। देखिए द्रौपदी जो है पांचों भाइयों का, पांचों पांडवों का पत्नी था। इसका देखिए ऑप्शन हो जाएगा डी सही, ठीक है, डी हो जाएगा सही ऑप्शन। द्रौपदी किसकी पत्नी थी? सभी का। तो चलिए सभी का मतलब इनमें सभी जो ऑप्शन है आप लोग गलत मत समझ लीजिएगा। चलिए ठीक है, तो ये हो गया आज के पेपर का सभी सौ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का आंसर, ठीक है। तो इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ भी अधिक से अधिक शेयर कीजिएगा, ताकि जिनका भी एग्जामिनेशन था आज history पेपर का, वो अपने आंसर को हमारे यूट्यूब चैनल के माध्यम से सही सही मिला सके। और ये सेट मैं आपको देखिए दिखा देता हूँ, ये सेट कौन सा है, सेट ये जे है। अगर जिनका सेट जे नहीं होगा तो वो अपना क्वेश्चन को देखिएगा, फिर से रिपीट करके पॉज करके अपने आंसर को मिलाकर आप अपने क्वेश्चन पेपर पे टिक कीजिएगा, ठीक है। धन्यवाद।